बैसे तो भारत देश अपनी सुन्दरता की कारण पूरे वर्ड में फेमस है लेकिन भारत देश की अंदर भी कुछ ऐसे इस्टेट है जो भारत देश से भी अधिक सुन्दर है और उनमें से एक है नागा लेंड नागा लेंड को पूर्व का सुजे लेंड भी कहा जाता है जो अपने अनोखे निया मनोखी संस्कृती अनोखे रेतरिवाज के लिए ही जाना जाता है यही नई नागा लेंड का पहनावा भी पूरे भारत देश से अलग है नागलेंड भारत का एक मात्र राज्जी है जहां के ज़्यादा तार लोग किसी भी एक भासा में बात नहीं करते आज हम आपको बताने वाले हैं नागलेंड की कुछ ऐसी बाते जो शायद आपको हैरान करते यह भारत का एक छोटा सा राज्य है जहां कुलाबादी उनिसला अकटासी अजार 636 है नागलेंड भारत का एक मात्री राज्य है जहांके 88% लोगी साई धर्म का प्रियोग करते हैं जबकि हिंदू सिर्फ 8% और मुसल्मान 2.5% है नागलेंड का ज़्यादातार हिस्ता पहाड़ी और जंगलों से घिरा हुआ है यहां बिलगबग 16 से ज़्यादा अधिक जनजाती निवास करती हैं हर एक जनजाती की अपनी एक अलग अलग भासा है इसलिए नागलेंड में कोई भी एक प्रकार की भासा बोली नहीं जाती यहां पर सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भासा है आओ जिसमें सिर्फ 12% लोग ही बात करते हैं नागलेंड के बहुत सारी जनजाती अपने पाउ में कड़ा पहनते हैं जाता है इससे उन लोगों को पेड़ पर चड़ने में आसानी होती है नागलेंड के संस्कृती के हिसाब से यहां के बहुत सारे जनजाती चादर पहनते हैं नागा लेंड की नागा संस्कृति के हिसाब से नागा लेंड के ज़्यादा तार लोग कुट्टे का मास खाते हैं और इसको वहां की सदियों से चली आ रही संस्कृति का हिस्ता माना जाता है लेकिन नागा लैंड में एसे भी बहुत सारी लोग रहते हैं जो कुट्ते का मास नहीं खाते हैं कुछ नागा जन जाती सपनों को काफी महत उदेते हैं और यह लोग सपनों के जरिये वास्तविक्ता को देखने की कोशिस करते हैं कहा जाता है नागा लेंड के कुछ जन जाती बहुत ही खतरनाक होते हैं इसलिए नागा लेंड के कुछ इलाकों में जाने से पहले साफधानी बरतनी चाहिए भारत के ज़्यादातार लोग यह सोचते हैं कि नागा लेंड के लोग बहुत पीछे हैं यहां के लोग जंगलों में सिकार कर पेट भरते हैं लेकिन शायद आपको पता नहीं है नागा लेंड में सिक्षित की मात्रा 80 से 85 परसेंट है जो कि भारत के अन्य राजियों से बहुत ही जादा है आपके जानकारी के लिए बता दें कि नागा लेंड के 80 परसेंट लोग क्रस्ट के साथ नियुक्त होने के बावजूद सबजियां खाना पसंद नहीं करते नागा लेंड में चोकाने वाली बात यह है कि यहां पटाकी नहीं फोड़ सकते हलाकि यहां बहुत सारे जंगलों में पटाकों से ज़्यादा बम फटता है नागा लेंड में विस्की, रम, बीर, किसी भी प्रकार के अलकोहल में प्रतिबंध लगा हुआ है नागा लेंड के संस्कृति के हिसाब से नागा लेंड में बहुत सारे तेवहार भी मनाय जाते हैं इसलिए इसे तेवहारों की धर्ती भी कहा जाता है नागा लेंड भारत का एक उत्त्रपूर्वी राज्जी है नागलेंड में दीमापुर एक मात्र ऐसा इस्थान है जहां रेल और विमान सेवाइं उपलब्ध हैं। कोलकता से दीमापुर को जोडने के लिए सब्ताह में तीन दिन इंडियन एरलाइन्स की उडान सेवाइं उपलब्ध हैं। Hello Guys, मैं अनुझा, first of all subscribe now and press the bell icon never missing update from Anvika Joan